Welcome to Pro Tips. Please like, share and subscribe.
Six के लेवल्स के लिए आप कह रहे हैं बलरामपुर चीनी में भी एक मंदी का ट्रेड। इनफैक्ट कई सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो फिसल रहे हैं, दबाव देखने को मिला है। लेकिन कैश मार्केट की तरफ अगर आप ध्यान दें तो एक दो स्टॉक्स जहां पर इस घंटे ट्रेंड मजबूती का आता हुआ, एक तो स्क्रीन पर लेकर आइएगा प्लीज, bombay dyeing का स्टॉक एक सौ तेईस एक सौ चौबीस के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, डे हाई पर है, साढ़े चार परसेंट तक का इजाफा देखने को मिला है। और अगर आप चार्ट पर ध्यान देंगे तो वो जो स्पाइक आया है वो कुछ देर पहले ही आया है। मोमेंटम ट्रेड इस समय का और वॉल्यूम एक्शन यहाँ पर अच्छा खासा वैसे जब होता है तो बढ़ चढ़ के वॉल्यूम्स आते हैं, ठीक वैसे ही स्थिति आज बनती हुई दिखाई दी। राजेश सातपुते, ये प्राइस एक्शन क्या इंडिकेट कर रहा है? एक सौ चौबीस पर के पार निकलेगा या फिर वहां पर अटका है?
निकलना चाहिए। रादर एक सौ चौबीस नहीं, मुझे लगता है ये एक सौ अट्ठाईस तक जाएगा, एक सौ अट्ठाईस टू या एक सौ अट्ठाईस टू एक सौ तीस। इनफैक्ट कल यहाँ पे प्राइस एंड, यानी फ्राइडे यहाँ पे प्राइस एंड वॉल्यूम ब्रेकआउट दिखा गया था और आज यहाँ पे फॉलो थ्रू है, वॉल्यूम भी ठीक ठाक है। तो एक सौ बाईस के आसपास मुझे लगता है अगर लॉन्ग लेना ही है तो यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा करीबन एक सौ उन्नीस का, एक दो तीन रुपए का स्टॉप लॉस प्ले करें और मुझे लगता है सामने एक सौ अट्ठाईस एक सौ तीस का एक स्विंग का टारगेट लेके काम करें। सो bombay dyeing मुझे लगता है ये बाजार में यहाँ पे कॉन्ट्रा बाइंग हो रही है।
डेफिनेटली, और स्क्रीन पर दिखाई देने लगी है वो कॉन्ट्रा बाइंग। एक तो ट्रेड्स जो दरअसल स्क्रीन पर आज काफी जो वीरू मेंशन भी कर रहे थे, क्रैकडाउन देखने को मिला है। शरद, मैं आपकी राय टाटा कम्युनिकेशंस पर लेना चाहूंगी, इस पर हो सके तो नीलेश आप भी टेक्निकल एनालिसिस तैयार रखिएगा, क्योंकि आज बहुत ही गहरा क्रैक देखने को मिला है, आठ परसेंट का नुकसान यहाँ पर और हैवी वॉल्यूम्स के साथ दरअसल ये पोजीशंस मंदी की तरफ खड़ी हुई है। सिर्फ अनवाइंडिंग नहीं है, ये तो मंदी दिख रही है साफ। शरद, फंडामेंटली ऐसा क्या बदला है इतनी मार के लिए?
मेरे हिसाब से थोड़ा सेंटिमेंट रिजल्ट की वजह से थोड़ा खराब है, बट अगर आप नंबर्स के हिसाब से देखें तो अब स्टॉक पंद्रह के मल्टीपल, बारह तेरह चौदह के फॉरवर्ड मल्टीपल्स पे लगभग मिल रहा है। तो मुझे लगता है ये प्लेस पे तो आइडियली किसी भी सेंसिबल इन्वेस्टर को बेट ही करना चाहिए, क्योंकि ग्लोबली जो वॉइस कैरी हो, वॉइस कैरी करने का बिजनेस हो या होलसेल इंटरनेट वगैरह का हो, उसमें ये काफ़ी अपनी तगड़ी पकड़ रखते हैं और आने वाले समय में उस बिजनेस में कोई खास कमी होने की हमें उम्मीद नहीं है। रादर ग्रेजुअल इम्प्रूवमेंट ही होना चाहिए। प्लस जो लैंड बैंक का एडेड बेनिफिट है वो भी है। तो मुझे नहीं लगता कि ये इतना अब इन वैल्यूएशंस पे कुछ बेचने को बचता है। आइडियली अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको एक्यूमुलेट करना चाहिए। आ, अगर मेरे अनुमान के हिसाब से यहाँ से करीब पैंतीस परसेंट तीस पैंतीस परसेंट की जैसी अपसाइड रहनी चाहिए बारह से अट्ठारह महीने में।
शायद डिप में खरीदारी का मौका है। नीलेश, टेक्निकली आपको कैसा दिख रहा है काउंटर, क्योंकि नंबर्स म्यूटेड थे जैसे शरद भी कह रहे हैं पिछले जो हफ्ते आए थे, और उसके बाद जो ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आई हैं, सी एल एस ए ने आउट परफॉर्म की रेटिंग दी लेकिन टारगेट कट हुआ, कोटक ने टारगेट कट किया, I I F L ने टारगेट कट किया, शायद उसका इम्पैक्ट है। कंपनी कह रही है डील क्लोजर्स में थोड़ी सी दिक्कत है, लेकिन क्या यह प्राइस इन हो चुका है पेन, आ, क्या वो चार्ट्स पर इंडिकेट हो रहा है या फिर आपको लग रहा है और गिरावट आएगी?
देखिए अशिता जी, फोर्टीन।